Kal Bhi Aaj Bhi पर गौरव के साथ ऑन एफएम बोले तो radio city 91.1 और अभी जरा चलेंगे उस दौर में जहां पर पता चलता है कि हमारे पहले सुपरस्टार Rajesh Khanna साहब की जिंदगी में रोमांस किस तरह से आया कि साइकिल चलाने के लिए गए और साइकिल चलाते चलाते इनका दिल ऐसा टूटा कि ये बने ये रोमांटिक एक्टर और इन्हें रोमांस की समझ आ गई। क्या हुआ था ये बड़ी अनसुनी कहानी बहुत जल्द सुनाता हूँ। देखिए ये बात उस वक्त की है जब काका जी का बचपन जो है मुंबई शहर में दौड़ रहा था और बड़ी जिद करके इन्होंने अपने माँ बाप से जो है कहा कि मुझे साइकिल चाहिए, साइकिल चाहिए, तो साइकिल मिल गई। हर बच्चा जिद करता है, तो काका जी ने भी की। अब साइकिल मिली और हर इंसान का ये शौक होता है कि ज़रा स्पीड से चला के देखा जाए, तो स्पीड से चला रहे हैं, बड़ी तेज़ साइकिल चलाई और बैलेंस गया और धड़ाम से गिरे नीचे। जैसे ही नीचे गिरे तो वो बड़ा रोने से लगे और ज़रा चोट वोट लग गई कोहनी पे और घुटने पे, और निकर पहन के घूम रहे थे और बड़ी इनको चोट लगी, छट छोटे ही थे और कोई इनके पास आया नहीं और रो रहे हैं। इतने में एक लड़की जो कि इनसे उम्र में कोई तीन चार बरस बड़ी होगी, वो आई अपने घर से निकल के और वो थोड़ा सामान वामान लेकर आई, थोड़ा ठीक ठाक करने लगी घाव पे, ज़रा साफ वाफ करने लगी घाव। तो लड़की को देख के काका जी चुप हो गए। और लड़की के सामने कैसे रोऊंगा, आंसू गायब है, हालांकि वो गाल पे चिपके हुए थे। इतने में उस लड़की के साथ ज़रा इनका दिल लग गया और दिल लगा के कोई फिल्म देखने चले गए। बचपन में होता है, थोड़ी दोस्ती सी हो जाती है। और जब भी स्कूल से आते तो बस्ता फेंक के घर में सीधा उससे मिलने जाते और कैसी है क्या है, कुछ खाना वाना भी खा लेते उसके घर पे, उसके माँ बाप से भी मिलते मिलाते, सारा मतलब पड़ोस में ही थी, सारा बातचीत अच्छी चल रही थी। और अक्सर लोग इन्हें देखते कि यार अकेले बैठा हुआ है नन्हा सा बच्चा है, मुस्कुरा क्यों रहा है, तो किसी को क्या पता कि भाई मन में ज़रा रोमांस जागा हुआ है। एक दिन ये स्कूल से आए लौट के, लौट कर आए, बस्ता फेंका और भागे भागे पहुंचे। अब इस लड़की से दोस्ती इनकी कोई तीन चार साल के लिए हो गई थी। ये भागे भागे पहुंचे और जैसे ही उस लड़की के घर पहुंचे तो देखा वहां पे तल, ताला लटका हुआ है। तो कहें ताला लटका हुआ है, ये तो कहीं जाते नहीं ये लोग, तो क्या हुआ? तो आस पड़ोस में पता करा तो इन्हें बताया गया कि इसके माँ बाप ने जो है ये सोच लिया था कि जैसे ही ये लड़की अठारह साल की होगी इसकी शादी कर देंगे और वो उसे गांव ले गए हैं, उसकी शादी होने वाली है और वो लौट कर कभी नहीं आएगी। Rajesh Khanna साहब बड़े रुआसे हुए, बड़ा इनका दिल टूटा और ये जो बचपन का रोमांस था ना, हल्का सा सही, वो इनके दिल में घर कर गया। बाकी सबको ये भूल गए, लेकिन ता उम्र वो लड़की इन्हें हमेशा याद रही। जब भी रोमांटिक सीन की बात होती, रोमांटिक फिल्म की बात आती, तो पहले ये उसी लम्हे को याद करते जहां पहली बार इन्होंने रोमांस को महसूस किया था। देखिए क्या होता है, हर इंसान के साथ कोई ना कोई ऐसी घटना होती है जो कभी वो भूल नहीं सकता और वो आगे तक उसके साथ चलती है। और इस तरह से काका जी ने जो रोमांटिक किरदार निभाए, ज़बरदस्त निभाए साहब, दर्द छिपा के मुस्कुराते रहे। है ये बड़ी अनोखी कहानी। ऐसी और भी बड़ी ज़बरदस्त कहानियाँ सुनहरे दौर के दिग्गज कलाकारों की ज़िंदगी से जुड़ी मैं ढूंढ ढूंढ के लाऊंगा, आपको सुनाऊंगा। तो एफ एम बोले तो radio city 91.1 सुनाता हूँ वो गाने जो छू लें आपका मन।